Good evening friends and my dear students, welcome to our channel. मैं Rajendra mandloi आपका हमारे चैनल पर फिर से बहुत बहुत स्वागत करता हूं। आज कक्षा 12वीं का geography मतलब भूगोल का पेपर था, class 12th geography 2020। आज के इस पेपर को हमारे चैनल के माध्यम से हम analysis कर रहे हैं, ऑब्जेक्टिव टाइप क्वेश्चंस के आंसर तथा और भी प्रश्नों को हम डिस्कस करेंगे। आपने यदि अभी तक हमारे इस चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया है तो सबसे पहले आप सब्सक्राइब कर लें और सब्सक्राइब करने के बाद में आप प्लेलिस्ट में जाएंगे तो अभी तक class 12th के आपके जितने भी पेपर हुए हैं उन सारे पेपर्स का आप सॉल्यूशन देख सकते हैं। साथ ही जो भी आपके पेपर बचे हुए हैं उन सारे पेपर्स के model question paper, important question, important objective type questions वहाँ पर मैंने पहले ही अपलोड कर दिए हैं। तो आप वहाँ पर जाकर चाहे वो मैचिंग वर्ड्स वाले हों, फिल इन the blanks वाले हों, ट्रू और फॉल्स वाले हों, सभी से बहुत अच्छे से आप तैयारी कर सकते हैं। तो प्लेलिस्ट आपको मिलेगी class 12th papers के नाम से प्लेलिस्ट है, वहाँ पर आपको कम से कम 100 वीडियोस के आसपास मिलेंगे। ठीक है दोस्तों, तो चलिए आज के वीडियो की शुरुआत करते हैं। इसमें सही विकल्प चुनकर लिखना है। इसमें पहला क्वेश्चन था, एलिमेंट ऑफ geography नामक पुस्तक की रचना किसने की? तो ये ऑप्शन नंबर ब दिया गया है, इसमें दूसरा फिंच एंड ट्रिवार्थ ने की थी। क्वेश्चन नंबर 2 है, जनसंख्या की दृष्टि से चीन का विश्व में स्थान है। तो पहला है, बहुत ही सरल क्वेश्चन था, लगभग सभी स्टूडेंट ने कर दिया होगा। प्रशासनिक नगर है, तो चार ऑप्शन दिए गए हैं, जैसे दिल्ली, उज्जैन, ग्वालियर, जबलपुर। तो पहला ऑप्शन दिल्ली इसका सही आंसर होगा। कौन सी नदी कोयला नदी कहलाती है? तो चार ऑप्शन है, जैसे गंगा, राइन, कांगो और नाइजर। तो ऑप्शन नंबर सेकंड राइन की जो नदी है उसको कोयला की नदी कहा जाता है। अगला क्वेश्चन है, भारत का प्रथम संचार उपग्रह है। तो जैसे चार ऑप्शन है, इसमें ऑप्शन नंबर सेकंड आर्यभट्ट, ये इसका आंसर सही है। ठीक है दोस्तों, आपका ये पेपर आप सरल था, कठिन था, या हमारे चैनल के माध्यम से जो भी हमने आपके लिए उपयोगी मटेरियल प्रोवाइड किए थे उससे आपको कितना फ़ायदा हुआ, ये मुझे कमेंट्स करके आप ज़रूर बताएं। साथ ही आपके फ्रेंड्स, क्लासमेट्स के पास इसको शेयर ज़रूर करें। रिक्त स्थानों की पूर्ति कीजिए। पहला क्वेश्चन है, भारतीय वन अनुसंधान संस्थान स्थित है, तो ये देहरादून में स्थित है। मसालों का राज्य कहते हैं तो केरल को। एक राज्य से दूसरे राज्य को जोड़ने वाली सड़क कहलाती है तो अंतर्राष्ट्-, अं-, अंतर्राज्यीय कहलाती है, अंतर्राज्यीय। क्वेश्चन नंबर 4 है, भारतीय मृदा की समस्या अपरदन एवं ह्रास है, तो वो है उप देना। क्वेश्चन नंबर 5 है, विश्व में जनसंख्या की दृष्टि से भारत का स्थान है, तो ये दूसरा है। ठीक है दोस्तों, बहुत ही सरल क्वेश्चन पेपर था। बाकी आपने इसको कैसा किया है आप खुद को analysis कर लें। अब क्वेश्चन नंबर 3 है, सही जोड़ियाँ बनाना है। जैसे पर्यटन नगर, तो इसका आंसर है नैनीताल। जूट, तो इसका संबंध है पश्चिम बंगाल से।
काली मिट्टी तो इसका संबंध है कपास से। और ज्वारी बंदरगाह तो इसका संबंध है कांडला से। मेगालोपोलिस, इसका संबंध है लंदन से। ठीक है दोस्तों, नेक्स्ट क्वेश्चन की ओर चलें तो क्वेश्चन नंबर फोर है, एक वाक्य में उत्तर देना है। अंग्रेजी में इसको वन वर्ड सब्स्टिट्यूशन कहते हैं। पहला है ट्रक फार्मिंग क्या है? ट्रक से शहरों में सब्जियों को बेचना, इसको ट्रक फार्मिंग कहते हैं। बिखरे अधिवास कहाँ पाए जाते हैं? तो आदिवासी एवं पहाड़ी क्षेत्रों में पाए जाते हैं। सबसे ज़्यादा प्रोटीन किस तिलहन में होती है? तो सोयाबीन में होती है। प्रोटीन की मात्रा सोयाबीन में सबसे ज़्यादा पाई जाती है। भारत में कितने रेल जोन है? तो सोलह रेल जोन है भारत में। क्वेश्चन नंबर फाइव है, ध्वनि प्रदूषण किसे कहते हैं? तो वायुमंडल में अवांछनीय शोर को ध्वनि प्रदूषण कहते हैं। ठीक है, तो ये ऑब्जेक्टिव टाइप क्वेश्चन थे। इसके बाद में आपके क्वेश्चन थे जैसे ब्लॉस के अनुसार मानव भूगोल की परिभाषा दीजिए, मानव भूगोल के विषय क्षेत्र के कोई दो बिंदु लिखिए, भिलाई एवं जमशेदपुर किस प्रकार के नगर के उदाहरण हैं, हरिद्वार कौन सा नगर है, पर्यावरण प्रदूषण क्या है, बहुत ही सामान्य क्वेश्चन था, सभी ने लगभग कर दिया होगा। अभी जैसे कोरोना वायरस लॉकडाउन चल रहा है, है ना, तो ये भी एक पर्यावरण प्रदूषण या हम कह सकते हैं कि अनटचेबिलिटी वाला है। और वैसे भी जैसे दिल्ली है या जो बड़े-बड़े महानगर हैं उनमें पर्यावरण प्रदूषण के कारण बहुत सी समस्याएं से हमें जूझना पड़ता है। ध्वनि प्रदूषण के कोई दो कारण लिखिए, बहुत सारे कारण हैं जिसमें से कोई दो आपने लिख ही दिए होंगे। आठवां क्वेश्चन है, वनों के प्रत्यक्ष लाभों का वर्णन कीजिए। प्रत्यक्ष लाभ से मतलब ये है कि डायरेक्ट, सीधे सीधे हम जो वनों से लाभ प्राप्त कर सकते हैं उसको आपको लिखना था कोई तीन। भारतीय कृषि की तीन समस्याएं लिखिए, पारेषण एवं संचार में अंतर लिखिए कोई तीन, रेल परिवहन के कोई तीन महत्व लिखिए, जल परिवहन के कोई तीन महत्व लिखिए, कोई तीन संचार के साधनों के नाम लिखकर किसी एक का वर्णन कीजिए। बहुत ही सरल क्वेश्चन पेपर था, उम्मीद करता हूँ आपने बहुत अच्छे से किया होगा। एशिया में जनसंख्या वृद्धि के कोई चार कारण लिखिए, मानव विकास के कोई चार आर्थिक संकेतकों का वर्णन कीजिए, गेहूं की पैदावार के लिए आवश्यक भौगोलिक परिस्थितियों का वर्णन कीजिए, व्यावसायिक कृषि की कोई चार विशेषताएं लिखिए, वायु मार्ग को प्रभावित करने वाले कोई चार भौतिक कारकों का वर्णन कीजिए, पतन के किन्हीं चार कारणों का वर्णन कीजिए, जनसंख्या विवरण को प्रभावित करने वाले कारकों का वर्णन कीजिए कोई चार, ग्रामीण एवं नगरीय जनसंख्या में अंतर स्पष्ट कीजिए, वनों के संरक्षण के कोई चार उपाय लिखिए, मृदा अपरदन के कोई चार कारण लिखिए, जीविकोपार्जन कृषि एवं व्यावसायिक कृषि में कोई पांच अंतर लिखिए, उद्योगों की कोई पांच समस्याएं लिखिए। क्वेश्चन नंबर सत्रह है, विश्व के मानचित्र में निम्नलिखित को दर्शाइए, जैसे न्यूयॉर्क, केप काहिरा रेल मार्ग, हिंद महासागर, लाल सागर, लंदन से दिल्ली वायु मार्ग। इसी के अथवा में था विश्व के मानचित्र को निम्नलिखित दर्शाइए, जैसे ट्रांस कॉन्टिनेंटल रेल मार्ग, सिंगापुर, सहारा मरुस्थल, उत्तरी अटलांटिक महासागर मार्ग, मुंबई, क्वेश्चन नंबर अठारह है, मुंबई में सूती वस्त्रों उद्योग के विकसित होने के कोई पांच कारण लिखिए। भिलाई में इस्पात उद्योग के स्थानीकरण के कोई पांच कारणों का वर्णन कीजिए। ठीक है दोस्तों, तो ये कक्षा 12वीं भूगोल मतलब geography का आज नौ छः दो हज़ार बीस का जो आपका पेपर था, इसका हमने सॉल्यूशन और इस पर हमने डिस्कस किया है, इसका analysis किया है। आपको हमारा वीडियो कैसा लगा कमेंट्स करके बताएं और आगे आने वाले पेपर्स की तैयारी के लिए हमारे चैनल को सब्सक्राइब करें और class12 papers की प्लेलिस्ट में जाकर आप अपनी तैयारी कर सकते हैं। धन्यवाद दोस्तों, अपना ध्यान रखें, अपने परिवार के सदस्यों का ध्यान रखें और खूब अच्छे से तैयारी करें। Thank you very much for watching.